नमस्कार, आपके साथ मैं नंदिता कुडेशा हूं। ब्रेक से पहले हमने आपको मौत के बाद दो गज जमीन की लगातार हो रही कमी के बारे में बताया था और इससे जुड़ी बड़ी समस्याएं भी आपको बताई, लेकिन अब हम आपको इससे जुड़ा एक बढ़िया आइडिया भी बताने वाले हैं। दुनिया भर में धर्म धर्म ग्रंथों में ये बताया गया है, ये जिक्र किया गया है कि इंसान का शरीर मिट्टी का बना है और एक दिन मिट्टी में ही मिल जाता है। लेकिन क्या मिट्टी बनने वाला इंसान पेड़ भी बन सकता है? आपको जानकर हैरानी होगी कि ऐसा संभव है, लेकिन इसके लिए इंसान के शरीर का इको फ्रेंडली अंतिम संस्कार करना होगा।
भारत से छह हज़ार किलोमीटर दूर इटली में मृत्यु पर एक प्रयोग हो रहा है। मरने की कला यानी आर्ट ऑफ डाइंग का नया अवतार है कैप्सूला मुंडी। सुनने में यह नाम आपको अटपटा लग सकता है, लेकिन जब आप कैप्सूला मुंडी प्रोजेक्ट का मकसद और मतलब समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि मौत तो सिर्फ नए जीवन की शुरुआत भर है।
The capsula will then be planted in the earth like a seed. A tree chosen in life by the deceased is planted on top of it. The capsula is made of a biodegradable material that will facilitate the slow mineralization process accompanying the body into the plant kingdom. The sign that will remain will therefore be a tree.
कहते हैं कि मृत्यु के बाद जीवन चक्र पूरा हो जाता है, यानी मिट्टी से बना इंसान दोबारा मिट्टी में ही मिल जाता है। लेकिन इटली के कैप्सूला मुंडी प्रोजेक्ट के तहत मौत को अलग नजरिए से देखने की कोशिश की जा रही है। यहां मरने वाला इंसान आकाश का तारा नहीं बल्कि धरती का पेड़ बन जाता है। अंडे के आकार वाले ऑर्गेनिक पॉड में शव को रखा जाता है, फिर इस पॉड को जमीन में गड्ढा खोदकर एक बीज की तरह दबा दिया जाता है। यह ऑर्गेनिक पॉड सौ फीसदी बायोडिग्रेडेबल मटेरियल से बना है ताकि पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए ये मिट्टी में मिल जाए। पॉड को मक्के के स्टार्च और आलू से बनाया जाता है। इसमें शरीर को वैसे ही रखा जाता है जैसे कोई बच्चा गर्भाशय में होता है। पॉड के साथ एक छोटा पौधा या पेड़ भी लगा दिया जाता है।
वक्त बीतने के साथ शरीर धीरे धीरे मिट्टी में मिल जाता है और उसी से मिले पोषक तत्वों से ये पौधा पेड़ बन जाता है। इस अनोखे कॉन्सेप्ट को डिजाइन किया है इटली के डिजाइनर राउड ब्रैटजेल और एना सिटेली ने।
The coffin has a short life cycle and a strong environmental impact. A tree takes between ten and forty years to reach maturity, and the coffin is of use for just three days. We want to plant a tree rather than cut it down. A tree next to another to form a forest.
इस कॉन्सेप्ट में मौत से पहले कोई भी तय कर सकता है कि उसकी कब्र पर कौन सा पेड़ लगाना है, और किसी कारण से ऐसा ना हो पाए तो परिवार के लोग भी इस पर फैसला ले सकते हैं। परिवार वाले और दोस्त अपनों की याद में पेड़ के बड़े होने तक उसकी देखभाल करते रहेंगे।
कि अगर हमारी बॉडी जा रही है उसके अंदर कुछ दिनों बाद वो ऑर्गेनिक मैटर इनऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट होता है, उसको आप प्लांट करें तो शायद एक बहुत अच्छा रिच न्यूट्रिएंट आपको मिलता है और वो आपका वो वो जंगल बनता चला जाएगा। फिर आप दूसरी लैंड को रिप्लेस करें तो ये जो ओपन लैंड या ओपन जो आपकी वेस्ट लैंड आप कह लीजिए, उसके लेवल पे एक जनरल जो टर्म वो वेस्ट लैंड आता है, बाकी वो वेस्ट लैंड नहीं, वो एक कब्रिस्तान है। तो ये एक ग्रीनरी का कंसेप्ट है जो शायद फ़ायदेमंद हो सकता है मेरे हिसाब से।
प्रोजेक्ट पर काम करने वाले लोगों का मानना है कि दुनिया को कब्रिस्तानों से ज्यादा जरूरत जंगलों की है, और अगर मरने के बाद इंसान कंक्रीट की कब्र की जगह सांस लेते जंगल का हिस्सा बन जाए तो इससे ज्यादा जानदार बात क्या होगी।
हर राष्ट्र में, हर देश में उनका अपना अपना नियम है, तो उस नियम के हिसाब नियम को भी बदलना बहुत ज़रूरी है, कानून को बदलना बहुत ज़रूरी है और लोगों का सोच विचार भी बदलना बहुत ज़रूरी है। अगर हम मरकर भी एक एक नया जीवन के रूप में हम दोबारा जीते हैं, क्योंकि पेड़ पौधे सब जीवित हैं, ये नहीं कि वो मरे हुए हैं, तो एक अच्छा एक और अर्थपूर्ण बनता है, क्योंकि मरने के बाद भी हम एक जीवित रूप में हम देखते हैं कि ये मेरा पापा है, मेरी मम्मी है, मेरा बेटा है, तो उसके साथ और रिश्ता अच्छे से जोड़ सकते हैं।
दुनिया भर में हर साल करीब तीस लाख लोग प्रदूषण की वजह से मारे जा रहे हैं और अलग अलग धर्मों में अंतिम संस्कार की प्रक्रिया के दौरान भी काफी प्रदूषण फैलता है। अमेरिका में शवों को संरक्षित करने के लिए एक साल में इकतीस लाख किलो लेप लगाया जाता है, जो बाद में आसपास के ग्राउंड वाटर को विषैला बनाता है। जबकि भारत में एक साल में अंतिम संस्कार के दौरान पांच लाख टन राख पैदा होती है और अस्सी लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में मिल जाती है।
चलिए, हमने आपको दिखाया कैसे मरने के बाद भी इंसान पर्यावरण के काम।